Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज हमारे पास Redmi 9 Prime phone आया है, उसमें प्रॉब्लम है टच नॉट वर्किंग का। तो अदर शॉप से मेरे पास ये फ़ोन आया है, तो उस टेक्नीशियन भाई ने मेरे को बताया था कि हमारे पास ये फ़ोन कॉम्बो डालने के लिए आया था, तो यहाँ पे हमने इसको कॉम्बो वगैरह सब डाला, तो यहाँ पे टच वर्किंग नहीं कर रहा है। तो हमने इसको थोड़ा बहुत हीट वगैरह सब कनेक्टर के ऊपर किया, लेकिन प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ, ऐसा मेरे को बताया। तो यहाँ पे बोर्ड की कंडीशन आप देख सकते हो, काफ़ी सही कंडीशन में है, मतलब कि कुछ छेड़ा हुआ बिल्कुल भी नहीं है इस बोर्ड में, थोड़ा बहुत पेस्ट लगा हुआ है कनेक्टर के पास में, तो यहाँ पे आप देख सकते हो। तो चलिए एक बार हम इसको माइक्रोस्कोप पे चेक करते हैं कि कहीं पे भी वाटर डैमेज वगैरह है या नहीं है, क्योंकि आपको आई टेस्टिंग ज़रूर करना है, सही से आपको बोर्ड को देखना है कहीं पे भी वाटर डैमेज वगैरह है या नहीं है, क्योंकि वाटर डैमेज होने की वजह से भी ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है। तो सबसे पहले आपको पूरे बोर्ड को अच्छे से इसको चेक करना है, कोई कंपोनेंट्स के आजू बाजू में कहीं पे भी सील्ड के साइड में भी वाटर डैमेज वगैरह है या नहीं है, एक बार आपको सब कुछ चेक करना है, उसके बाद आपको आगे काम करना है। तो यहाँ से हम इसको चेक कर रहे हैं तो यहाँ पे भी हमारा कोई भी वाटर डैमेज नहीं है, आगे की साइड और पीछे की साइड कहीं पे भी वाटर डैमेज नहीं है, यह बात आपको एक बार ज़रूर चेक करना है। तो चलिए यहाँ से एक बार हम बोर्नियो की सहायता लेंगे और बोर्नियो में चेक करेंगे कि हमारी टच की जो लाइन होती है वो टच की लाइन कौन-कौन सी है, वहाँ पे हम चेक करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने टच सेक्शन यहाँ पे इसको ओपन कर दिया है और आप देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा मैं जूम करके सभी पिन को आपको गिनेंगे, one two three four five six seven. ऊपर की साइड से एक पिन से लेकर सात पिन तक हमारी जीआर चेक करेंगे, हमारा जीआर कम्प्लीटली आ रहा है या नहीं है। और नीचे की साइड थ्री और फोर नंबर का जो पिन है वो हमारा वन पॉइंट एट की सप्लाई आनी चाहिए, वो भी हम चेक करेंगे। तो यहाँ से सबसे पहले हम यहाँ पे सभी जीआर को चेक करेंगे बोर्ड में कि हमारा कोई भी लाइन ट्रैक वगैरह मिसिंग वगैरह है या नहीं है, वो एक बार हम चेक करेंगे। तो यहाँ से मल्टीमीटर मैंने आपको शो कर दिया है और यहाँ पे हम इसका सभी का जीआर चेक करेंगे। तो एक नंबर पे 800 के करीब जीआर आ रहा है और दो नंबर पे 800 आ रहा है, तीन नंबर पे भी 850 के आसपास आ रहा है, चार नंबर पे भी 820 के आसपास आ रहा है, पाँच नंबर पे भी 830 के आसपास आ रहा है और छः नंबर पे भी 830 के करीब हमारे जीआर आ रहा है। और सभी सेक्शन पे हमने यहाँ पे सभी लाइन पे चेक किया, वहाँ पे सभी जीआर कम्प्लीटली ओके आ रहा है। तो इसमें क्या इश्यू हो सकता है, हमारा 1.8 भी हमने चेक किया, वो भी इसका जीआर भी ओके आ रहा था। और यहाँ पे मेरे को कंपोनेंट्स मिसिंग लग रहा है, तो यहाँ पे भी इसका जीआर आ रहा है, मतलब कि लाइन ओके बता रहा है, लेकिन कंपोनेंट्स मेरे को यहाँ पे मिसिंग हो ऐसा लग रहा है। तो यहाँ से एक बार हम चेक करेंगे बोर्नियो में कि कौन सा हमारा कंपोनेंट्स मिसिंग है। तो यहाँ से मैं थोड़ा जूम करता हूँ, और यहाँ से देखते हैं तीन नंबर का हमारा जो एक रजिस्टर फ्रेंड्स मिसिंग लग रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो are six seven two zero नाम का ये रजिस्टर है, शायद वो हमारा मिसिंग लग रहा है। तो यहाँ से हम बोर्नियो में चेक करेंगे हार्डवेयर में कि हमारा कौन सा कंपोनेंट्स है और कितने किलो ओम्स का है। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो हमने यहाँ पे इसको पेस्ट किया और यहाँ से आप देख सकते हो हमारा ये जो रजिस्टर है friends R five seven zero two नाम का रजिस्टर है, ये टेन किलो ओम्स का रजिस्टर है। और बोर्नियो में हार्डवेयर सॉल्यूशन में फ्रेंड्स हंड्रेड किलो ओम्स लिखा हुआ है। तो हमें यहाँ पे टेन किलो ओम्स का एक रजिस्टर को डालना है क्योंकि ये रजिस्टर मिसिंग लग रहा है मेरे को। तो यहाँ से आप देख सकते हो यहाँ पे हंड्रेड किलो ओम्स लिखा है, तो मानना कौन सा सही है। तो हम यहाँ पे स्केमेटिक में जो लिखा है हंड्रेड टेन किलो ओम्स का, ये टेन किलो ओम्स का रजिस्टर को हम रिप्लेस करेंगे, सॉरी इसको डालेंगे, रिमूव अभी है, निकला हुआ ही है। तो यहाँ से एक बार हम रजिस्टर टेन किलो ओम्स का रजिस्टर को चेंज करेंगे, उसके बाद हम देखेंगे कि हमारा जो प्रॉब्लम था वो सोल्व हुआ या फिर नहीं हुआ। तो बने रहिए फ्रेंड्स हमारे वीडियो के साथ। तो फाइनली फ्रेंड्स अभी हमारा यहाँ पे लोगो आ चुका है और अभी यहाँ पे सेकंड लोगो भी आ चुका है। तो इसको हम इसको कम्प्लीटली ऑन होने देते हैं, उसके बाद देखते हैं कि क्या हमारा जो टच नॉट वर्किंग का इश्यू था वो प्रॉब्लम सोल्व हुआ या फिर अदरवाइज और इश्यू है। यहाँ पे आप देख सकते हो लाइव ही है। देखिए फ्रेंड्स अभी यहाँ पे टच कम्प्लीटली वर्क कर रहा है। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही था। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। हम ऐसी वीडियो आपके डेली लाते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।